नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। मैं पहली बार आपको ये वीडियो देने जा रहा हूं। क्या है? क्या आपके पवित्र प्रेमी कोई भी स्त्री या पुरुष, क्योंकि प्रेम तो हर एक को किसी ना किसी से होता है, किसी को ईश्वर से होता है, किसी को संसार से, किसी को संसार के व्यक्ति से होता है, किसी को विद्या से होता है। यदि आपको अपने प्रेमी के संदर्भ में जरा सा भी निगेटिविटी मिल रही है कि आपसे वो मुंह मोड़ रहा है, आपके साथ वो अब वैसी बात नहीं करता है जैसी पहले करता था, आपके मन में एक शंका पैदा हो जाती है, क्या करें? अच्छा, ये उपाय है और ये उपाय मिठास घोलने वाला है और ये उपाय मैंने कई लोगों को करवा करके प्रतिफल भी लिया है। समझिएगा पहले कैसे क्या करना है। यदि लोग तो Love tips देते हैं, ये Love tips ही समझ लीजिए। तो प्रेम को बढ़ाने वाले उपाय हम बताएंगे, ना कि घटाने वाले। और ये प्रेम पवित्र प्रेम की बात है, ना कि कोई टोटका तंत्र मंत्र है। ये है भावनात्मक वैदिक क्रियात्मक उपाय है। यदि आपको लगता है कि आपके पति आपसे विमुख होकर के आपके अलावा किसी और से प्रेम करने लग जाएं या लग रहे हैं, तो आपको ये करना चाहिए। यदि आपको लगता है आपकी पत्नी का आकर्षण किसी की तरफ हो रहा है, तो आपको करना चाहिए। बस एक दो टिप्स आप ले लीजिए, बाकी मैं पुनः बताऊंगा। करिए क्या, चांदी का चौकोर एक टुकड़ा ले लीजिए, मान लो एक रुपये भर का टुकड़ा, पतला टुकड़ा ले लीजिए। उसमें सुनार से ही पहले अपना नाम, फिर पत्नी का नाम या पति का नाम लिखवाइए सुनार से ही। कोई नेल पॉलिश नहीं चलेगी, सिर्फ मशीन से लिख देगा, सुनार लिख देगा। अपना नाम पहला, सेकंड अपने प्रेमी का नाम लिखें। अब उस टुकड़े को ये करना किस दिन है, वैसे तो विशेष रूप से एतवार मंगलवार यह प्रभावशाली उपाय है।
उस टुकड़े को लाएं, गंगा जल में डाल दें, दस पांच मिनट पड़ा रहने दें। उसके बाद उस टुकड़े को निकालें, साफ करें। अब उसे दो तीन मिनट घी में डाल दें, पड़ा रहने दें दस से पांच मिनट, पंद्रह मिनट। अब उसे निकाल लें। निकालने के बाद एक शहद के किसी ऐसे बर्तन में जिसमें वो टुकड़ा आ सके, शहद के बर्तन में, भरे हुए बर्तन में वो टुकड़ा डाल दें, बंद करके ढक्कन रख दें। अब एक ये प्रैक्टिकल उपाय आपको मैंने बताया। अब इसको करने के बाद आप खुद हमें बताएंगे कि आपके जीवन में सवा महीने के अंदर अंदर प्रेमी का आकर्षण आपकी तरफ पुनः हो जाता है। दूसरा उपाय लीजिए, रोटी आपको बेलनी नहीं आती, सीख लीजिए। अगर आप स्त्री हैं तब तो आप बेल लेते हैं, यदि पुरुष हैं तो आप नहीं बेल पाते होंगे। नहीं बेल पाते तो बेलना सीख लीजिए। रोटी को बेलें गोल। अब थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा केसर और उसमें थोड़ी सी शहद डाल दें। हल्दी, केसर, शहद, ठीक। पानी डाल लें, गीली कर लें, मान लो स्याही बन गई। अब उसको यदि आपके पास अनार की लकड़ी है तो उसकी पतली सी पिन बना के, कलम बना करके उसी तीनों चीजों मिश्रित शहद और ये हल्दी और केसर, तीनों चीजों से मिश्रित वाले उस पे से लिखें। पहले अपना नाम, फिर पत्नी का नाम, या पहले अपना नाम फिर पति का नाम लिखने के बाद उस रोटी को पका लें, सिद्ध कर लें तवे पर। उसके बाद उस पे पूर्ण श्रद्धा से एक मंत्र बता देता हूं। ओम नमो देव आदि रूपाय, फिर उसका नाम वहां लिखना है, मम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। फिर बोल देता हूं, ओम नमो देव आदि रूपाय अमुक, यानी फलाने का नाम जिसका, जिसको आपने वश में करना है, जिसके साथ जो आपका पति या पत्नी है, प्रेमी है, उसको। तो ये लिखने के बाद ये मंत्र जपे, कम से कम इक्कीस बार, एक सौ आठ बार जपे तो बड़ा अच्छा है। रोटी पकने के बाद फिर उस पर देसी घी, देसी घी गाय का हो तो ज्यादा फल प्रदान करेगा। उसके बाद उस पर पकने के बाद घी लगा के गुड़ रख के गाय को खिलाएं, मंगलवार एतवार। ये सात्विक उपाय है।
जिन लोगों को इस उपाय का प्रयोग गलत करना हो वो बिल्कुल दूर रहें, क्योंकि ये उनको फायदा ही नहीं करेगा। चाबी मेरे पास है, ये केवल उन लोगों के लिए है जो पति पत्नी आपस में झगड़ते हो, जो विशेष तौर से जैसे पुत्र पिता में झगड़ा होता हो, भाई भाई में झगड़ा होता हो, बाप बेटे में, माँ बेटे में, माँ बेटी में, सास बहू में, ये उनके लिए है, धर्म के लिए है, अधर्म के लिए नहीं है। बाकी अगर आप किसी अन्य कार्य के लिए, गलत कार्य के लिए प्रयोग करोगे तो इसका कोई प्रतिफल आपको मिलेगा नहीं, केवल धर्मनिष्ठ चर्चा है ये। तो ये उपाय आप करके देखिएगा और मुझे बताइएगा इसका असर आपको कितना मिलता है। तो बस वीडियो में इतना ही, लेते विदा, नमस्कार, जय श्री कृष्ण।